हेलो बच्चों, क्या हालचाल? बढ़िया। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का ज्ञान। मेरा नाम है मोहित और आप लोग देख रहे हैं आपका अपना चैनल Accounts Vala। तो आइए शुरू करते हैं। आज हमें पढ़ना है Chapter-2 Central Problems Of An Economy। ये आपका Microeconomics का Chapter-2 है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे आपको पेपर में क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेगा। तो इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है आइए एक बार देख लेते हैं। First Topic है हमारा Central Problems Of An Economy, which is very very important बच्चों, इससे पेपर में क्वेश्चन डेफिनेटली आता ही आता है। सेकंड टॉपिक है solution of Central Problems in different economies. Third topic है आपका प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, इसको हम पीपीसी बुलाएंगे शॉर्टकट में। और फोर्थ टॉपिक है आपका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। ये चैप्टर मैंने आपका 6 पार्ट में डिवाइड किया है। मैंने आपको बता रखा है Part-1 में क्या होगा, Part-2 में, Part-3 में, Part-4 5 में और Part-6 में। तो Part-1 में हमें पढ़ना है आज टॉपिक फर्स्ट का, जो इसका नाम है Central Problems Of An Economy। इसमें हम पढ़ेंगे ए पॉइंट, What to produce. तो आइए स्टार्ट करते हैं। और हाँ, हर पॉइंट की, हर पार्ट की ड्यूरेशन आपकी मैक्सिमम 15 से 17 मिनट होगी। तो ये चैप्टर आप मानिए आपका 6 पार्ट्स में 1.5 से पौने दो घंटे में आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक फर्स्ट, आइए देखते हैं। बच्चों सबसे पहले मैं आपको चैप्टर फर्स्ट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट रिवाइज कराऊंगा, जिसका नाम है इकोनॉमिक प्रॉब्लम। हमने पढ़ा था चैप्टर फर्स्ट में व्हाट इज इकोनॉमिक प्रॉब्लम, तो मैंने आपको बताया था ये क्या होती है। Economic problem, it is a problem of choice. ये आपकी प्रॉब्लम ऑफ चॉइस होती है। और ये किन वजह से होती है, इसके रीजन क्या थे? इसके रीजन थे पहला अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स, क्योंकि ह्यूमन की वांट्स अनलिमिटेड है। सेकंड क्या था, लिमिटेड रिसोर्सेज, और रिसोर्स उनको फुलफिल करने के लिए लिमिटेड है। और थर्ड क्या है, रिसोर्सेज हैव ऑल्टरनेटिव यूसेस, और उन रिसोर्सेज के भी ऑल्टरनेटिव यूसेस पॉसिबल हैं। तो रिसोर्सेज को मान लीजिए आप मनी, तो आपकी वांट्स अनलिमिटेड है बट रिसोर्स मनी आपका लिमिटेड है, और मनी से आप बहुत सारे काम कर सकते हैं, means resources have alternative uses, यानी मनी के कई यूसेस पॉसिबल हैं। तो आपकी वांट्स अनलिमिटेड है और उनको फुलफिल करने के रिसोर्स यानी मनी लिमिटेड है, और उस पैसे से भी आप बहुत सारे काम कर सकते हैं। इसीलिए आपकी होती है इकोनॉमिक प्रॉब्लम, जिसका रीजन है प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। और प्रॉब्लम ऑफ चॉइस के रीजन थे ये तीन। ये मैंने आपको डिटेल में बताया था चैप्टर फर्स्ट में, आई होप सो आपको रिकॉल हो गया होगा। तो अब स्टार्ट करते हैं अपना main topic Central Problems Of An Economy। इसका First part What to produce. ये तीन होती हैं, पहली What to produce, सेकंड how to produce और third for whom to produce. आज हम कवर करेंगे What to produce. तो आइए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको सबसे पहले एक एग्जांपल दिखाता हूं, उसके बाद मैं आपको स्टार्ट कराता हूं।
देखिए, ये एक छोटा बच्चा है जिसका नाम है गोलू। ये थका हारा अपने घर पहुंचता है स्कूल से। स्कूल में इसने बहुत पढ़ाई करी है और ये इसकी मम्मी है घर में। अब मम्मी जी अपने बच्चे के लिए चाहती हैं अच्छा सा खाना बनाएं क्योंकि बच्चा थक के आएगा, बच्चा बहुत दूर से थक के आएगा। तो अब मम्मी सोचती हैं कि मैं आलू के पराठे बनाऊं या फिर रोटी सब्जी बना लूं या फिर दाल चावल बना लूं। ऐसा मम्मी के मन में ख्याल आता है। अब आप बताइए, मम्मी सब कुछ तो बनाएंगी नहीं, तो मम्मी बच्चे के लिए क्या बनाएंगी? बच्चा थक के स्कूल से आ रहा है, गोलू थक के स्कूल से आ रहा है, तो अब मम्मी सोचेंगी मेरे बच्चे को क्या पसंद है, मेरे गोलू को क्या पसंद है। मान लीजिए गोलू को पसंद है आलू के पराठे, तो मम्मी क्या बनाएंगी? आलू के पराठे। क्यों? क्योंकि आलू के पराठे से गोलू को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिलेगा, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिलेगा, क्योंकि गोलू को पसंद क्या है? आलू के पराठे। तो आलू के पराठे उसे सबसे ज्यादा खुशी देंगे। It means आलू के पराठे उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करेंगे। अब एक बात बताइए, मम्मी को आलू के पराठे गोलू के लिए बनाने या पूरी सोसाइटी के लिए बनाने? गोलू के लिए बनाने तो मान लीजिए दो पराठे हो गए या चार हो गए, ऐसा तो नहीं है मम्मी चार सौ पराठे बनाने लगेंगी। तो यही आपको एग्जाम्पल को बस यहाँ पे देखना है, आपको बेटर समझ में आ जाएगा। देखिए पॉइंट है आपका What to produce. इसके दो पॉइंट होते हैं। What to produce में आपके दो पॉइंट अराइज होते हैं। पहला, what goods are to be produce. जो आपकी प्रॉब्लम है What to produce, इसके दो एस्पेक्ट हैं। पहला, what goods are to be produce, कि Economy कौन से गुड्स प्रोड्यूस करे, और दूसरा, in what quantity goods are to be produce, और कितनी क्वांटिटी में बनाए। अब आप मेरे एग्जाम्पल को लीजिए ध्यान में। मम्मी सोचती हैं गोलू के लिए आलू के पराठे बनाएं, दाल चावल बनाएं या फिर रोटी सब्जी बनाएं। अब आप ध्यान से देखिए, Economy में बहुत टाइप के गुड्स हैं, goods are of many types, लेकिन हम उन्हें दो भागों में बांटते हैं ब्रॉडली। पहला कंज्यूमर गुड्स, दूसरा कैपिटल गुड्स। वैसे बहुत टाइप के गुड्स हैं, defence goods, luxurious goods, capital goods, तो वैसे बहुत टाइप के गुड्स हैं, लेकिन हम दो टाइप से मेनली कैटेगराइज करते हैं। कंज्यूमर गुड्स क्या है? जिनको आप कंज्यूम करते हैं और अपनी वांट्स को सेटिस्फाई करते हैं। आइए देखते हैं क्या होते हैं। These are those goods which satisfy our wants, example food grain, cloth etcetera.
आप इस एग्जाम्पल को मत देखिए, आप जो जो चीज़ दिन भर में यूज़ करते हैं, गर्मी लगती है आप अपना एसी ऑन करते हैं, फैन ऑन करते हैं, कूलर ऑन कर, कूलर ऑन करते हैं, आपकी गर्मी दूर रहती है, आपकी वांट्स फुलफिल हो जाती है। तो ये क्या है? Consumer goods. भूख लगती है आप खाना खाते हैं, कंज्यूमर गुड्स। घड़ी पहनते हैं, कपड़े पहनते हैं, ये सब आपके क्या है? Consumer goods. यानी जिन जिन चीज़ों का आप यूज़ करते हैं वो सारे आपके क्या हैं? Consumer goods. Capital goods क्या है? These are those goods which are used in the process of production. In simple words, जो गुड्स हमारे प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन में यूज होते हैं, जिनकी हेल्प से हम प्रोडक्शन करते हैं, वो हमारे होते हैं capital goods. Example plant and machinery. तो अब देखिए, Economy के पास रिसोर्स लिमिटेड है, पैसा लिमिटेड है, Economy को डिसीजन लेना है कि वो कौन से गुड्स बनाए। जैसे मम्मी को सोचना था क्या बनाए, दाल चावल, आलू के पराठे या रोटी सब्जी। तो मम्मी ने क्या सोचा कि गोलू को पसंद है आलू के पराठे, ये उसको सबसे ज्यादा सेटिस्फाई करेंगे, सबसे ज्यादा खुशी देंगे। ऐसे ही Economy को देखना होता है कि कौन से गुड्स बनाए जिससे Economy का सेटिस्फेक्शन मैक्सिमम हो, जिससे Economy का सेटिस्फेक्शन मैक्सिमम हो। तो Economy वो गुड्स बनाएगी जिससे Economy का सेटिस्फेक्शन मैक्सिमम हो। अब आपको यहाँ पे आगे बताता हूँ, कंज्यूमर गुड्स में अगर सारे रिसोर्स लगा देगी तो कंज्यूमर गुड्स से आपकी वांट्स फुलफिल हो जाएगी, बट आपकी फर्दर ग्रोथ नहीं होगी Economy की, क्योंकि अगर प्रोडक्शन ही नहीं होगा तो ग्रोथ कैसे होगी। और सारे रिसोर्स अगर कैपिटल गुड्स में लगा देगी तो ग्रोथ तो अच्छी होगी, प्रोडक्शन अच्छा होगा, बट जो आपकी नेसेसिटी है, जो आपकी नेसेसरी है, वो आपकी वांट्स फुलफिल नहीं हो पाएंगी, तो आपकी बेसिक नीड फुलफिल नहीं हो पाएगी, जिससे आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कम हो जाएगा। तो Economy के लिए दोनों गुड्स एसेंशियल है, कंज्यूमर गुड्स भी और कैपिटल गुड्स भी। तो Economy का पहला डिसीजन क्या है, What to produce में, what goods are to be produce. तो पहला पॉइंट हो गया आपका कि कौन से गुड्स बनाएं। तो गुड्स वो बनाएंगे जो आपकी Economy को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करें। तो यहाँ पे आपके दोनों गुड्स एसेंशियल है, कंज्यूमर गुड्स भी और कैपिटल गुड्स भी, तो आपको दोनों बनाने होंगे। अब दूसरी बात आती है कितने बनाएं, in what quantity goods are to be produce. जैसे मम्मी ने डिसीजन लिया था कि आलू के पराठे बनाने हैं, अब मम्मी क्या आलू के पराठे पूरे मोहल्ले के लिए बनाएंगी? नहीं, मम्मी गोलू के लिए बनाएंगी, बच्चा दो खाएगा, चार खाएगा, छह खाएगा। तो उसके बाद Economy को भी डिसीजन लेना है कि गुड्स तो हमने दोनों बनाने हैं, कंज्यूमर भी और कैपिटल भी, लेकिन कितनी क्वांटिटी बनाने, in what quantity goods are to be produce. तो ये आपका सेकंड पॉइंट है, in what quantity goods are to be produce. अब देखिए बड़ा सिंपल है, रिसोर्स आपके पास लिमिटेड है, अगर आप सारे रिसोर्स कंज्यूमर गुड्स में लगा देंगे, अगर आप सारे रिसोर्स कंज्यूमर गुड्स में लगा देंगे तो आपके कैपिटल गुड्स नहीं बन पाएंगे, और अगर आप सारे रिसोर्स कैपिटल गुड्स में लगा देंगे तो आपके कंज्यूमर गुड्स नहीं बन पाएंगे। तो अगर एक का ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो दूसरे की क्वांटिटी कम हो जाएगी, और दूसरे का ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो पहले की क्वांटिटी कम हो जाएगी। तो आपको अल्टीमेटली डिसीजन लेना होगा कि आपकी Economy के लिए कौन से गुड्स की रिक्वायरमेंट कितनी है। आपको डिसीजन लेना होगा कि आपकी Economy के लिए कौन से गुड्स की रिक्वायरमेंट कितनी है, कितने आपको कंज्यूमर गुड्स बनाने चाहिए और कितने आपको कैपिटल गुड्स बनाने चाहिए, ताकि आपकी सोसाइटी का ओवरऑल सेटिस्फेक्शन क्या हो, मैक्सिमम हो, ताकि आपकी सोसाइटी का ओवरऑल सेटिस्फेक्शन क्या हो बच्चों, मैक्सिमम हो। तो इसमें बिल्कुल सिंपल से दो पॉइंट थे What to produce में, कि कौन से गुड्स बनाएं और कितनी मात्रा में बनाएं, in which quantity goods are to be produce. तो इसमें हमने देखा गुड्स में आपके दो टाइप्स के थे मेनली, कंज्यूमर गुड्स और कैपिटल गुड्स। अगर आप कंज्यूमर गुड्स बनाएंगे तो आप कैपिटल गुड्स नहीं बना पाएंगे, और कैपिटल गुड्स बनाएंगे तो आप कंज्यूमर गुड्स नहीं बना पाएंगे। और आपकी Economy के लिए दोनों एसेंशियल है, क्योंकि अगर आप सारे रिसोर्सेज कंज्यूमर गुड्स में लगा देंगे तो आपकी प्रेजेंट वांट्स तो अच्छे सेटिस्फाई होगी बट फ्यूचर ग्रोथ नहीं होगी। और अगर सारे गुड्स लगा देंगे कैपिटल गुड्स में तो ग्रोथ तो अच्छी होगी बट आपकी प्रेजेंट वांट सेटिस्फाई नहीं हो पाएंगी, जिससे आपकी कंट्री के लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड कम हो जाएगा। तो आपको ऐसा डिसीजन लेना है कि दोनों गुड्स बन जाएं और आपकी सोसाइटी का, आपकी कंट्री का ओवरऑल सेटिस्फेक्शन आपकी Economy का मैक्सिमम हो। तो सेकंड पॉइंट था in what quantity goods are to produce. तो हम कैसे बनाएंगे, जितनी हमारी रिक्वायरमेंट है जिससे हमारा सेटिस्फेक्शन मैक्सिमम हो उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करेंगे कि हमें कौन से गुड्स कितने बनाने हैं। पहले ये डिसाइड कर लेंगे क्या बनाना है, उसके बाद कितना बनाना है ये डिसाइड करना है। तो ये थी आपकी पहली प्रॉब्लम What to produce. आइए अब मैं आपको इसको नोट्स में भी दिखा देता हूँ, आपको मैं लिख सकते हैं आप नोट्स में भी। ये मैंने आपके लिए नोट्स भी बना रखे हैं, आप ये नोट्स यूज कर सकते हैं और आप चाहें तो बुक भी गो थ्रू कर सकते हैं, दोनों से आपको सेम कंटेंट मिलेगा। आइए रीड करते हैं। What to produce with limited resources. Resources limited है बच्चों, मनी हमारे पास लिमिटेड है, रिसोर्स को मैंने मनी मान लिया। Every economy has to decide what commodities are to be produce and in what quantity. कौन सी कमोडिटी बनाए और कितनी मात्रा में बनाए। Second point, if we produce excess quantity of a commodity it will mean curtailing the production of another. अगर हम एक्सेस क्वांटिटी बनाएंगे किसी एक कमोडिटी की, मान लीजिए कंज्यूमर गुड्स की ज़्यादा बना देंगे, it will mean curtailing the production of another. तो आपकी जो दूसरे गुड्स हैं कंज्यूमर गुड्स, उनकी क्वांटिटी कम हो जाएगी। अगर कैपिटल गुड्स की ज़्यादा बनाएंगे तो कंज्यूमर गुड्स की क्वांटिटी कम हो जाएगी, और कंज्यूमर की ज़्यादा बनाएंगे तो कैपिटल गुड्स की क्वांटिटी कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि रिसोर्स लिमिटेड है। Third point, we will have to choose what amount of consumer goods like food, cloth, sugar etcetera are to be produced and what quantity of capital goods like plant and machinery are required to be produced. हमें चूज करना होगा, हमें डिसीजन लेना होगा कि कितनी मात्रा में बनाएं कंज्यूमर गुड्स और कितनी मात्रा में बनाएं कैपिटल गुड्स, ताकि आपकी Economy की रिक्वायरमेंट फुलफिल हो सके। और नेक्स्ट पॉइंट क्या है, a choice has to be made between necessaries, comforts and luxury. हमारे को एक चॉइस करनी होती है कि कितने नेसेसरी बनाएं, कितने कंफर्ट्स बनाएं और कितने लग्जरी बनाएं, इनके बीच में हमें चॉइस करनी होती है। और ये चॉइस क्यों करनी पड़ रही है? क्योंकि रिसोर्स हमारे लिमिटेड है और वांट्स हमारी अनलिमिटेड है। यानी लिमिटेड रिसोर्स का हमें इस तरीके से एलोकेट करना है कि हमारा सेटिस्फेक्शन मैक्सिमम हो। और लास्ट पॉइंट क्या है, economy should allocate its resources in such a way so that welfare of the society will be maximum. Economy को अपने रिसोर्सेस इस तरीके से अरेंज करने हैं, इस तरीके से यूटिलाइज करने हैं ताकि सोसाइटी का वेलफेयर मैक्सिमम हो। तो मुझे उम्मीद है बच्चों आपके समझ में आ गया होगा। मैं यहाँ पे कुछ कीवर्ड हाईलाइट करता हूँ। वेलफेयर Economy का मैक्सिमम होना चाहिए। चॉइस करनी है Economy को बिटवीन नेसेसरी, कंफर्ट्स और लग्जरी गुड्स में। चूज करना पड़ेगा कि कितने बनाए कंज्यूमर गुड्स और कितने बनाए कैपिटल गुड्स। और यहाँ पे था आपका एक्सेस बनाओगे आप ज्यादा तो दूसरे की कर्टेलिंग हो जाएगी, मींस दूसरे में कमी आ जाएगी। और पहला पॉइंट था आपका with limited resources every economy has to decide what commodities are to be produced and in what quantity, क्योंकि रिसोर्सेज आपके लिमिटेड थे। तो बच्चों मुझे उम्मीद है आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पार्ट में हम टॉपिक फर्स्ट का बी और सी पॉइंट पढ़ेंगे। बी है आपका how to produce, सी है आपका for whom to produce. तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।